हेलो दोस्तों, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ? ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ 'ਚ। सो गाइस, जैसा कि इस वीडियो के थंबनेल पे आप देख के आए हैं, इस वीडियो में क्या बात करेंगे, बात करेंगे कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग की, कहाँ से, Amity University से। तो इस वीडियो में हम बहुत सारी डिटेल डिस्कस करेंगे कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग के बारे में कि एमआईटी से करना कैसा रहेगा कैसा नहीं। अगर चैनल पे नए हो उससे पहले तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब, ताकि आपको सीएसई के ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट कॉलेज रिव्यूज़ मिलते रहें। मैं सारे जितने भी बड़े प्राइवेट कॉलेजेस हैं, है ना, जितने भी अफोर्डेबल, जितने भी चीपेस्ट कॉलेज हैं, सबके रिव्यू कर रहा हूँ। अगर आप भी चाहते हैं मैं किसी कॉलेज का रिव्यू करूँ तो नीचे कमेंट्स वगैरह में डाल सकते हो। और अगर ऐसी नई नई वीडियोज़ आपको कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग के रिव्यू के बारे में देखते रहना है या कॉलेज रिव्यूज़, अलग अलग कॉलेज रिव्यूज़ देखते रहना है, तो इस चैनल को फॉलो करके रख लो ताकि कोई भी वीडियो आप मिस ना करो। और इस चैनल पर आपको प्लेसमेंट के बारे में ऐसी भी नई नई बहुत सारी चीज़ें पता लगती रहेंगी। तो इस वीडियो में हम सबसे पहले बता देता हूँ कि क्या डिस्कस करेंगे। डिस्कस करेंगे हम कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग की कि एमआईटी कब स्टैब्लिश हुआ था, एमआईटी की लोकेशंस क्या है, एमआईटी का फीस स्ट्रक्चर क्या रहेगा, है ना, कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग का टोटल आपकी कितनी फीस लग जाएगी सीएसई करने में, एडमिशन का प्रोसेस क्या रहेगा, एडमिशन क्राइटेरिया क्या है, स्कॉलरशिप्स कौन कौन सी अवेलेबल है, प्लेसमेंट कैसे मिलेगी, प्लेसमेंट एवरेज प्लेसमेंट क्या है, प्लेसमेंट का डेटा क्या है, सीएसई वर्थ रहेगी या नहीं Amity University से करने से। उसके बाद चैनल को कर लेना सब्सक्राइब अगर वीडियो पसंद आए। तो शुरू करते हैं अपने सबसे पहले पॉइंट से कि एमआईटी कब स्टैब्लिश हुई थी। तो गूगल पे सर्च करोगे, गूगल पे सर्च करना Amity University स्टैब्लिश कब हुई थी तो आपको आंसर मिल जाएगा। 24 मार्च 2005 को ये यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश हुई थी। तो अब अप्रॉक्सीमेट है ना थर्टीन ईयर्स हो चुके, एटीन ईयर्स हो चुके हैं यूनिवर्सिटी को स्टैब्लिश हुई। तो सबसे पहला कैंपस जो इनका स्टैब्लिश हुआ था वो नोएडा में हुआ था, 2005 में ये कैंपस स्टैब्लिश हुआ था। इसका जो एड्रेस रहेगा सेक्टर 125 ग्रेटर नोएडा में रहेगा। तो उसके बाद अगली चीज़ जो हम डिस्कस करेंगे वो क्या रहेगी, एमआईटी की लोकेशंस क्या है। वैसे तो यार एमआईटी के अंदर ना बहुत सारे कैंपस आते हैं, जैसे कि हम कैंपस के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि जो Amity University के अंदर है डिफरेंट डिफरेंट कैंपसेज आते हैं, है ना, जैसे कि नोएडा, लखनऊ, जयपुर, गुड़गांव, ग्वालियर, ग्रेटर नोएडा, मोहाली, पटना, रांची, कोलकाता, रायपुर, मुंबई। तो ये सारे कैंपसेस हैं जो यहाँ पे आते हैं Amity University के अंदर। उसके बाद Amity ग्लोबल बिजनेस स्कूल्स के अंदर आते हैं अहमदाबाद, बेंगलोर, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, है ना, पूना, नोएडा, कोची, इंदौर। तो ये सारे कैंपसेस। ग्लोबल कैंपस भी है Amity University के, London, Dubai, New York, Turkey, Singapore, Mauritius, है ना, उसके बाद Abu Dhabi, South Africa, San Francisco, Amsterdam, China, Romania. तो ये सारे हैं जो इनके ग्लोबल कैंपसेस हैं। तो यहाँ पे अगली बात आती है कि यहाँ पे अब पहुँचना कैसे है ना, तो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि जो इनका सबसे बड़ा और मेन अच्छा कैंपस है वो है, बोलते हैं एमआईटी नोएडा के बारे में। तो नोएडा वाले कैंपस में कैसे पहुंचना है उसकी आपको बता देता हूँ। तो एड्रेस मैंने आपको ऑलरेडी बताया, जैसे आप सर्च करेंगे Amity University Noida तो एड्रेस रहेगा यहाँ पे आपका MIT road sector 125 Noida sector Uttar Pradesh, है ना। तो यहाँ पे पहुंच कैसे सकते हैं, पहुंचने के लिए यहाँ पे आपके पास मल्टीपल ऑप्शंस अवेलेबल हैं। जो सबसे नियरेस्ट यहाँ पे रहेगा कि वो क्या रहेगा, नोएडा बोटेनिकल गार्डन का सबसे नियरेस्ट यहाँ पे मेट्रो स्टेशन रहेगा, जिससे आप बहुत ईजिली यहाँ पे पहुँच सकते हो। यहाँ पे जो क्लोजेस्ट एयरपोर्ट रहेगा, जैसे स्क्रीन पे भी आप देख पा रहे हो, जो क्लोजेस्ट एयरपोर्ट रहेगा वो रहेगा इंदिरा गांधी इंटर, इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जहाँ से लगभग 28 किलोमीटर की दूरी पे है ये Amity University. अप्रॉक्सीमेट आपके 600 से 700 रुपये लग जाएंगे अगर आप बाय कैब जाएंगे। रेलवे स्टेशन, आप किसी भी रेलवे स्टेशन में आ सकते हैं न्यू दिल्ली के। उसके बाद आप दिल्ली मेट्रो, मैं सबसे ईजी वे बता रहा हूँ आपको, अगर आप कैसे भी बाय एयर आए चाहे बाय ट्रेन आए, आपको आना है सबसे पहले दिल्ली में। दिल्ली के बाद आप दिल्ली मेट्रो को यूज़ करके आप पहुँच जाएंगे कहाँ पे, सबसे नियरेस्ट जो मेट्रो स्टेशन रहेगा यूनिवर्सिटी के, वो क्या है, नोएडा बोटेनिकल गार्डन। तो आप जहाँ भी जिस भी लोकेशन से वहाँ पे आपको मेट्रो से पहुँचना है, कहाँ पे, नोएडा बोटेनिकल गार्डन के मेट्रो स्टेशन पे। वहाँ पे आप ऑटो लेके जा सकते हैं। ऑटो वाला आपको अगर आप शेयरिंग में जाएंगे तो पचास रुपये में आप पहुंच जाएंगे Amity University। अगर आप प्राइवेट करके जाएंगे तो हंड्रेड से वन फिफ्टी रुपीज़ में, maximum to maximum hundred rupees देना, हंड्रेड रुपीज़ में आप कहाँ पहुँच जाएंगे, Amity University Noida पहुँच जाएंगे बहुत ईजिली। कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है, कनेक्टिविटी का कोई इशू नहीं है। उसके बाद अगले बात आती है फीस स्ट्रक्चर के बारे में, हम बात कर लेंगे कि क्या यूनिवर्सिटी का फीस स्ट्रक्चर रहता है, है ना। उसके बाद जैसे कि आप यहाँ पे आएंगे, प्रोग्राम्स के ऊपर क्लिक करेंगे, प्रोग्राम्स में यहाँ पे सारे ये वाले प्रोग्राम्स हैं जो ऑफर किए जाते हैं। हम यहाँ बात करेंगे इंजीनियरिंग की, तो जैसे आप इंजीनियरिंग के ऊपर क्लिक करेंगे ना तो आपके सामने ऐसा पेज खुल जाएगा इंजीनियरिंग के ऊपर क्लिक करते ही, है ना। तो यहाँ पे प्रो इसमें लिखा होगा इंजीनियरिंग के अंदर जितने भी कोर्सेज आते हैं, जैसे कि B C A, B B S C, B Tech. तो यहाँ पे आप दिखा होता है कि बी एस सी कोर्स है वो कौन कौन से कैंपस में अवेलेबल है। तो यहाँ पे सबका नाम दिया हुआ है, नोएडा, ग्वालियर, ग्रेटर नोएडा। हम यहाँ किस बारे में बात कर रहे हैं, बीटेक आर्ट, यहाँ पे बीटेक है जो कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग है वो स्पेशलाइजेशन में अवेलेबल है। जैसे बीटेक आर्टिफिशियल इंजीनियरिंग करना चाहते हैं, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, कोलकाता और लखनऊ वाले कैंपस में ही अवेलेबल है। जैसे BTech artificial and machine learning ये सिर्फ गुड़गांव में ही अवेलेबल है। तो ऐसे करके हम सारे बीटेक के कोर्स देख लेंगे, लेकिन हम यहाँ पे क्या बात करने वाले हैं, BTech computer science engineering normal CSE के बारे में बात कर रहे हैं। ये वाली जो BTech normal computer science engineering है ये सारे के सारे कैंपस में अवेलेबल हैं, जितने भी कैंपस हैं, दुबई, ग्रेटर नोएडा, मुंबई, रायपुर, जयपुर, लखनऊ, रांची, ग्वालियर। तो हम यहाँ पे जो कैंपस के बारे में बात करेंगे वो नोएडा वाला ही कैंपस रहेगा। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपको प्रोग्राम के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। चार साल का आपका कोर्स रहेगा, है ना। स्पॉन्सर्ड सेमेस्टर फीस रहे, अगर आप नॉन स्पॉन्सर्ड की सेमेस्टर फीस है two point zero six five semester fees है, अगर आप स्पॉन्सर्ड कैटेगरी है तो आपकी थ्री पॉइंट टेन फीस रहेगी, थ्री पॉइंट टेन लाख फीस रहेगी, है ना। तो अभी स्पॉन्सर्ड और नॉन स्पॉन्सर्ड का मतलब क्या है? नॉन स्पॉन्सर्ड का मतलब है अगर आप जैसे ट्वेल्थ पास करके अपने दम से अपने आप ये जो कोर्स है वो करने आए हैं एमआईटी में। अगर आप स्पॉन्सर्ड कैटेगरी का मतलब क्या है, जैसे कि आप वर्किंग प्रोफेशनल है, जैसे किसी कंपनी में काम कर रहे हैं, कैपजेमिनी, विप्रो, है ना, किसी भी कंपनी में काम कर रहे हैं और वो आपको आपके पढ़ने का खर्चा दे रहे हैं, तो उसको बोलते हैं स्पॉन्सर्ड कैटेगरी। तो यहाँ पे मैक्सिमम जो लोग आएंगे वो नॉन स्पॉन्सर्ड कैटेगरी में आएंगे। तो आपकी एक सेमेस्टर की कंप्यूटर साइंस की फीस Amity University में रहेगी two point zero six five lakh rupees, जिसका मतलब है दो लाख सिक्सटी फाइव हंड्रेड आपकी पर सेमेस्टर फीस रहेगी। यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा, नॉन स्पॉन्सर्ड कैटेगरी के लिए आपके टेंथ और ट्वेल्थ में मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, जिसमें कि अगर आपके जो ट्वेल्थ में पीसीएम कैटेगरी है, जैसे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ है, उसके एग्रीगेट आपके मिनिमम सेवेंटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, तभी आपको Amity University में एडमिशन मिलेगी, अदरवाइज आपको नहीं मिलेगी। यहाँ पे डुअल क्या बोलते हैं, डुअल डिग्री की भी ऑप्शन अवेलेबल है अगर आप डुअल डिग्री करना चाहें तो। यहाँ पे जैसे आप व्यू कोर्स स्ट्रक्चर के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका पूरा कोर्स स्ट्रक्चर खुल जाएगा, ऐसे इस फॉर्म में आ जाएगा बीटेक कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग। यहाँ पे जैसे सेम चीज़ें मैंने जो आपको बताई, आपके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे क्या रहेगा, है ना। फॉर स्पॉन्सर्ड कैटेगरी आपके मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए और एग्रीगेट मार्क्स होने चाहिए सेवेंटी फाइव परसेंट। आपका चार साल का कोर्स रहेगा। सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा, है ना। नॉन स्पॉन्सर्ड के लिए जो फीस रहेगी वो रहेगी two point zero six five fees course structure. उसके बाद आपका नीचे पूरा कोर्स स्ट्रक्चर दिया हुआ है कि आपके फर्स्ट सेमेस्टर में कौन से सब्जेक्ट्स होंगे, सेकंड सेमेस्टर में कौन से सब्जेक्ट होंगे, सेकंड ईयर में आपके थर्ड सेमेस्टर में सब्जेक्ट्स, मतलब ईयर वाइज सेमेस्टर वाइज आपके सारे सब्जेक्ट्स वगैरह पहले से ऑलरेडी गिवन है कि आपको क्या क्या कब कब कैसे कैसे पढ़ाया जाएगा।
तो ये तो होगी आपकी फ़ीस की बात। उसके बाद अगर हम टोटल फीस की बात कर लेते हैं, टोटल फीस आपकी कितनी लग जाएगी, एक सेमेस्टर में आपकी टू लाख रुपीज़ फीस है तो आपकी जो अकेडमिक फीस लग जाएगी, ट्यूशन फीस वो कितनी लग जाएगी एट सेमेस्टर में, एट सेमेस्टर्स होंगे तो eight into two sixteen lakh rupees आपकी डायरेक्ट ट्यूशन फीस लग जाएगी। उसके बाद अगर आप one lakh rupees approximate hostel fees pay करते हैं तो अप्रॉक्सीमेट आप कह सकते हैं जैसे वन पॉइंट फाइव लाख आपकी अब हॉस्टल फीस होगी, तो चार साल की आपकी अप्रॉक्सीमेट सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ आपकी जो फीस है वो लग जाएगी आपकी six lakh rupees, six lakh rupees आपकी लग जाएगी हॉस्टल फीस। तो टोटल अप्रॉक्सीमेट ट्वेंटी फाइव लाख के आसपास आपका पूरा खर्चा पड़ जाएगा सब कुछ मिला मिला के, जैसे examination fees, uniform fees, fest fees, ये वो, ट्रैवलिंग, रहना पीना खाना सब मिला के approximate twenty four to twenty five lakh rupees की आपको पड़ेगी BTech computer science engineering Amity University से। तो ये टोटल फीस स्ट्रक्चर रहेगा आपका। उसके बाद आपकी बात आती है एडमिशन प्रोसेस की। एडमिशन प्रोसेस क्या रहेगा, है ना, जैसे आप आएंगे यहाँ पे तो अप्लाई नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे, अप्लाई नाउ के क्लिक करते आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म फिल जाएगा। तीन सिंपल स्टेप में आपको फॉर्म फिल करना है, जैसे कि पहले आपको करना है fill the form and submit application form. उसके बाद आपको अपनी ट्वेल्थ की, टेंथ की मार्कशीट और ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड करनी है। अभी आपके पास ट्वेल्थ की मार्कशीट नहीं होगी तो आपको फिलहाल टेंथ की मार्कशीट अपलोड करनी है, और जैसे ही ट्वेल्थ का रिजल्ट आएगा तो ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड, अपलोड करनी है। उसके बाद आपको ऑनलाइन फीस पे करनी है। जैसे एप्लीकेशन फॉर्म के ऊपर क्लिक करेंगे तो एप्लीकेशन फॉर्म की जो फीस है, एप्लीकेशन फॉर्म की जो फीस रहेगी वो नोएडा, ग्रेटर नोएडा, कोलकाता, रांची, पटना एंड मोहाली वाले कैंपस के लिए रहेगी पंद्रह सौ रुपये, और जो लखनऊ, जयपुर, गुड़गांव, ग्वालियर, मुंबई, रायपुर के कैंपस के लिए रहेगी जीरो रुपीज़ फीस। तो यहाँ पे जैसे आप अप्लाई नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा फॉर्म खुल जाएगा। फॉर्म के ऊपर क्लिक कर दें, आपको अपना नाम, नंबर, मोबाइल, यहाँ पे सारा रेफरल कोड सब कुछ डालना है। उसके बाद ऐसे करके नेक्स्ट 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 करते जाएंगे तो आपको ये पूरा फॉर्म, जिसमें कि आपको प्रोग्राम कौन से कैंपस में पढ़ना है, कौन सा प्रोग्राम करना है, पेमेंट डिटेल, उसके बाद आपको personal detail, education detail, other information, extra curricular, upload सारे डॉक्यूमेंट, फिनिश। ऐसे करते आपका एप्लीकेशन जो फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा सक्सेसफुली। उसके बाद आपकी, आपको इंटरव्यू होगा, पर्सनल इंटरव्यू के लिए कॉल वगैरह आएगा, उसमें कुछ नहीं होगा, सिंपली आपकी एडमिशन हो जाएगी अगर आपके मार्क्स हैं तो। ये क्योंकि एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है तो एडमिशन लेने में कोई भी दिक्कत नहीं है, बहुत ईजिली आपकी एडमिशन हो जाएगी। तो अगली बात हम कर लेते हैं स्कॉलरशिप्स के बारे में कि कौन-कौन सी यहाँ पे स्कॉलरशिप्स अवेलेबल हैं। तो ये यहाँ पे अभी आपको एक्रीडिटेशन भी बता देता हूँ, रैंकिंग्स कौन-कौन सी अवेलेबल है। तो यूजीसी अप्रूव्ड है ये यूनिवर्सिटी, एआईसीटी अप्रूव्ड है, नैक का ए प्लस ग्रेड एप्लीकेशन है। तो रैंकिंग्स भी इसकी काफ़ी अच्छी है, है ना, रैंकिंग्स में भी कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे जो सिस्टम रहता है, सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको यहाँ पे बता दूं कि हंड्रेड परसेंट अटेंडेंस मेंटेन करना इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जैसे सकते हैं every student in Amity University required hundred percent attendance in all lecture, tutorial and practical and seminar in the course during the semester. However the relaxation up to twenty five percent granted in case of continuous. A, a minimum of seventy five percent attendance is required to appear in examination. मतलब हंड्रेड परसेंट रखना तो इंपॉर्टेंट ही है, लेकिन मिनिमम आपकी सेवेंटी फाइव परसेंट अटेंडेंस होनी चाहिए अगर आपको एग्जाम देना है। अगर आपकी सेवेंटी फाइव परसेंट से कम अटेंडेंस है तो आपको एग्जाम ही नहीं दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे ग्रेड सिस्टम चलता है, है ना, जैसे बोर्ड यूनिवर्सिटी में परसेंटेज सिस्टम चलता है, लेकिन यहाँ पे ग्रेड सिस्टम चलता है। इवेल्युएशन आपकी इंटरनल इवेल्युएशन कैसी होगी वो पढ़ सकते हैं। सेमेस्टर सिस्टम आपको ऑलरेडी पता है। तो अगली हम जो बात कर रहे हैं यहाँ पे, स्कॉलरशिप्स की बात कर लेते हैं कि स्कॉलरशिप्स कौन कौन सी अवेलेबल है। सबसे पहले तो यहाँ पे आपकी डायरेक्ट एडमिशन होगी, कोई भी आपको जेईई मेंस या ऐसे एग्जाम की जरूरत नहीं है। तो डायरेक्ट एडमिशन किन की हो जाएगी, जिन student securing 80% and above marks उनकी डायरेक्ट एडमिशन हो जाएगी। कोई भी सिलेक्शन फॉर्म या कुछ भी उनको करने की जरूरत नहीं है। लेकिन जिस, जिनके मार्क्स उनसे कम है, 80% से कम है, उनको पी आई ये सब देके, अ, देना पड़ेगा एडमिशन के लिए। उसके बाद एम बी ए में अगर आपके 70% मार्क्स है कैट या मैट में से, तो भी आपकी डायरेक्ट एडमिशन हो जाएगी। लेकिन यहाँ पे हम जो बात कर रहे हैं, बात कर रहे हैं स्कॉलरशिप की। स्कॉलरशिप भी हर कैंपस वाइज ना डिफर करती है, हर कैंपस की अलग अलग स्कॉलरशिप है। जैसे हम नोएडा की बात कर रहे हैं, नोएडा वाले कैंपस में अगर आपके मोर देन 95% मार्क्स है ट्वेल्थ में तो आपको 100% स्कॉलरशिप मिल जाएगी। और अगर आपके 90 से 94 के बीच में मार्क्स है तो आपको 50% स्कॉलरशिप मिल जाएगी। तो जो बच्चे मोर देन 95% स्कोर करेंगे है ना इसमें बोर्ड में, और उनके जेईई मेंस या किसी भी एग्जाम में अच्छे मार्क्स नहीं आते, तो उनके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि वो एमआईटी को कंसिडर कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे पढ़ सकते हैं। और अगर आपके 95, अ, 99 आए इसमें तो भी आपको मिल जाएगी स्कॉलरशिप 100% की। तो जैसे ये 2021 बैच के लिए, जिनके अभी 2022 में मोर देन 95% मार्क्स आएंगे उनको 100%, जिनके मोर देन 99% मार्क्स हैं इसमें 2021 में, उनको यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। जैसे हम दूसरे कैंपस की बात करते हैं, अगर जयपुर में आपके 93 से परसेंट, 93% से ज़्यादा मार्क्स हैं, जैसे 93.1%, 94% मार्क्स हैं, तो आपको सीधा 100% स्कॉलरशिप मिल जाएगी जयपुर वाले कैंपस में। तो इस लिस्ट के अकॉर्डिंग आप चेक कर सकते हैं स्कॉलरशिप वाले सेक्शन में कि आपको, अ, कैसे यहाँ पे पूरी कौन कौन सी स्कॉलरशिप कहाँ पे आपको मैक्सिमम स्कॉलरशिप मिल रही है। तो आप बीटेक कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग बिल्कुल फ्री में पढ़ सकते हैं अगर आप मैक्सिमम स्कॉलरशिप यहाँ पे स्कोर कर रहे हैं, है ना। तो यहाँ पे आपको 100% तक स्कॉलरशिप मिल सकती है, मतलब आपकी जो ट्यूशन फीस है वो बिल्कुल जीरो हो जाएगी। अगर आपको 50% तक की भी स्कॉलरशिप मिल जाती है तो भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो ये ऑप्शन आप ज़रूर कंसिडर कर सकते हैं। उसकी बाद अगली बात हम जो बात करते हैं प्लेसमेंट्स की, तो यहाँ पे ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे, अ, प्रोग्राम, कैंपसेज, इंफ्रास्ट्रक्चर, है ना, एमआईटी यूनिवर्स, एडमिशन, तो, तो प्लेसमेंट वाले सेक्शन में चले जाएंगे। उसके बाद प्लेसमेंट वाले सेक्शन में जाने के बाद हम पूरा प्लेसमेंट का जो रिकॉर्ड वगैरह है वो डिस्कस करेंगे। जैसे आप सीधा सर्च कर सकते हैं, अ, इसके ऊपर, अ, गूगल के ऊपर प्लेसमेंट रिकॉर्ड। तो जैसे ही आप प्लेसमेंट रिकॉर्ड, ये वाला आपका लिंक रहेगा, मैं आपको लिंक भी दिखाता हूँ, M I T dot E D U slash placement slash placement dot data dot com. तो टॉप यहाँ पे प्लेसमेंट आ जाएगा, टॉप प्लेसमेंट डेटा के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पेज खुल जाएगा जिसमें आपको पूरी प्लेसमेंट की डिटेल दी गई है। जैसे कि 36,000 बच्चे कैंपस में प्लेस्ड हुए पिछले साल, तो ये 36,000 सारे कैंपसेस को मिला के, जितने भी जैसे लखनऊ, गुड़गांव, नोएडा, सारे कैंपस को मिला के 36,000 बच्चे पिछले साल प्लेस हुए। उसके बाद 11,000 बच्चे, अ, इस साल प्लेस, अभी मतलब 2021 से 2022 जो बैच चल रहा है उनके 11,000 बच्चे अभी तक प्लेस हो चुके हैं और अभी तक काउंटिंग चल रही है। 900 से ज़्यादा कंपनी कैंपस प्लेसमेंट के लिए आई हैं। उसमें से जैसे नौ सौ, 900 कंपनी आई है ना प्लेसमेंट के लिए, तो मैक्सिमम जो कंपनी आएंगी वो आपके कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग के लिए आएंगी। 900 में से आप कंसिडर कर सकते हैं कि फाइव टू सिक्स हंड्रेड कंपनी सिर्फ प्लेसमेंट के लिए आ रही हैं बीटेक कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग के लिए। बाकी कोर्सेज की प्लेसमेंट इतनी अच्छी नहीं होती है किसी भी यूनिवर्सिटी में। मोर देन प-, 1500 ऑफर आए थे इनको लॉकडाउन में 2 करोड़ का। यहाँ पे आप कह सकते हैं कि एलुमनाई ने पैकेज कलेक्ट किया, लेकिन वो हाईएस्ट पैकेज इनका नहीं है, वो किसी ने ऑफ कैंपस या कहीं से क्रैक किया होगा। तो पंद्रह सौ बच्चे प्लेस हुए है ना पिछले पिछले साल में, placed even one year before pass out. इसका मतलब क्या है कि जो मतलब अभी बच्चे पास आउट भी नहीं हुए, थर्ड ईयर में ही अपने प्ले, प्लेसमेंट लेके वो बैठ चुके हैं। वो ऐसे बच्चे कौन से बच्चे थे, पैंतालीस सौ बच्चे थे। इनके टॉप रिक्रूटर्स कौन से रहते हैं, Cisco, Nvidia, Flipkart, Airtel, Amazon, Adani, उसके बाद Accenture, H C L, Adobe, Mahindra, T C S, Hexaware, उसके बाद फ़ोनपे, विप्रो, इन्फोसिस, आई बी एम, है ना। तो ये सारे इनके टॉप रिक्रूटर्स रहते हैं। उसके बाद जैसे हम टॉप प्लेसमेंट में जाएंगे, कॉर्पोरेट पार्टनर्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने खुल जाएगा। इनके कॉर्पोरेट पार्टनर्स कौन कौन है, एक्सेंचर है, सिस्को है, बिरला सॉफ्ट है, जी लॉजिक है, सैप लैब है, टी सी एस है ना। तो ये सारे इनके कॉर्पोरेट पार्टनर्स हैं। उसके बाद अगर हम अगली बात है, जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे, प्लेसमेंट स्टैटिस्टिक्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने खुल जाएगा कि टॉप रिक्रूटर कौन से है। जैसे कैपजेमिनी क्या है, एक मास रिक्रूटर है, इनका पैकेज क्या रहता है, थ्री टू फोर लाख का रहता है। तो इन इसमें कितने बच्चे प्लेस हुए, तेरह सौ बच्चे। टी सी एस में कितने बच्चे हुए, सिक्स सिक्स फिफ्टी बच्चे आप कंसिडर कर सकते हैं। कॉग्निजेंट में पाँच सौ हुए, एक्सेंचर में सबसे ज़्यादा इनके एक्सेंचर में बच्चे प्लेस हुए हैं थर्टी फाइव हंड्रेड बच्चे। विप्रो में भी सबसे ज़्यादा प्लेस हुए हैं। तो ये सारी क्या है, मास रिक्रूटर्स कंपनी है। अमेजॉन में वन फिफ्टी बच्चे हैं। और यहाँ पे हाईएस्ट पैकेज आप देख सकते हैं दो हज़ार बाईस का हाईएस्ट पैकेज क्या है, फिफ्टी लाख रुपीज़ का हाईएस्ट पैकेज है। किसने दिया, अमेजॉन ने दिया। ये से, सेम ही फिफ्टी लाख का पैकेज इसको भी मिला अमेजॉन में, सेम ही थर्टी लाख का पैकेज अमेजॉन में मिला, थर्टी लाख का अमेजॉन। तो देख सकते हैं मैक्सिमम इनके जो हाईएस्ट पैकेज है वो अमेजॉन ही दे रही है इनको। उसके बाद मॉर्गन स्टैनली में इनको इक्कीस लाख का पैकेज मिला है, सिस्को में तेईस लाख का पैक का पैकेज मिला। ये सारी सिटीज़ हैं, लेकिन इनका हाईएस्ट पैकेज मैं देख पा रहा हूँ वो है फिफ्टी एल पी है ना। तो ये कितने बच्चों को मिला है, एक दो, दो बच्चों को मिला इस साल तक। लास्ट ईयर का कोई रिकॉर्ड अब तक गिवन नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं सिर्फ कितने बच्चे हैं यहाँ पे, एक one two three four five six, तो सिक्स थ्री या एटीन, एटीन बच्चों को यहाँ पे आप कह सकते हैं कि बहुत अच्छे पैकेज मिले हैं, जिसमें से फिफ्टी लाख सिर्फ दो बच्चों को मिला है। फिफ्टी लाख का हाईएस्ट पैकेज सिर्फ दो लाख दो बच्चों को मिला है। तो लेकिन जो अच्छे पैकेज क्रैक किया है वो एटीन बच्चों ने क्रैक किया, तो इनका एवरेज पैकेज अप्रॉक्सीमेट अच्छा हो जाता है। लेकिन थर्टी सिक्स थाउजेंड में से कितने बच्चे, सिर्फ एटीन बच्चों को हैं जो अच्छे पैकेज मिले हैं, जो ये शोकेस कर पा रहे हैं। तो इनका एवरेज पैकेज, अगर इनके भी एवरेज पैकेज की बात करते हैं तो एवरेज पैकेज रहेगा आपका फोर टू फाइव लाख रुपीज़ का ओनली, इससे ज़्यादा एवरेज पैकेज आपको यहीं भी नहीं मिलेगा। लेकिन जो कंपनीज है वो बहुत ज़्यादा आ रही है प्लेसमेंट के लिए, प्लेसमेंट रिकॉर्ड अच्छा है, प्लेसमेंट की अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी है। लेकिन अगर आप बहुत अच्छे से मेहनत करते हैं कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में, थोड़ा बहुत भी अच्छा पढ़ लेते हैं प्रोग्रामिंग कोडिंग वगैरह, तो आपको काफ़ी अच्छी मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पे इन्होंने दे रखा है कि सेक्टर वाइज प्लेसमेंट कैसी होती है। तो यहाँ पे जैसे हम क्लिक करेंगे हमारा किसी भी सेक्टर में आप देख सकते हैं कि बच्चों की प्लेसमेंट कैसी हुई है। तो ये वैसे हमारे काम करनी है। तो अब यहाँ पे अगर हम देखेंगे कि यहाँ पे प्लेसमेंट रिकॉर्ड भी दिया है, तो यहाँ से स्टूडेंट के ऊपर क्लिक करेंगे, प्लेसमेंट के ऊपर क्लिक करेंगे ना, तो आपका ये वाला प्लेसमेंट वाला सेक्शन खुल जाएगा। जैसे दो हज़ार तेईस में अभी कब कब प्लेसमेंट होने वाली है, कि कौन कौन सी कंपनी कब प्लेसमेंट आने वाली है। तो ये देख सकते हैं सारा रिकॉर्ड गिवन है, लास्ट डे टू अप्लाई कब, कब तक आप अप्लाई कर सकते हैं। आईबीएम इंडिया आएगी, कब तक आपकी लास्ट डेट है अप्लाई करने के लिए, है ना, तीन एक तीन दो हज़ार तेईस तक आपकी लास्ट डेट है। तो ये सारी कंपनीज गिवन है कि कौन कौन सी कंपनीज प्लेसमेंट के लिए कब कब आने वाली हैं दो हज़ार बाईस तेईस वाले बैच के लिए। उसके बाद दो हज़ार चौबीस के बैच के लिए भी देखो गूगल इंडिया आने वाली है, गूगल इंडिया आएगी दो हज़ार छब्बीस तक। तो ये सारी आपकी है यहाँ पे ऑप्शन वगैरह अवेलेबल कि कब आपकी प्लेसमेंट्स आने वाली है। तो सी एस सी यहाँ से करना वर्थ रहेगा या नहीं, डिस्कस कर लेते हैं। डिस्कस कर लेते हैं कि जो एवरेज पैकेज रहेगा वो यहाँ पर आपका four to five lakh rupees का रहेगा। हाईएस्ट पैकेज अप्रॉक्सीमेट फिफ्टी लाख है, जो कि बीटेक कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग के ही बच्चे सेलेक्ट कर रहे हैं। तो नोएडा वाला कैंपस सबसे अच्छा है। तो अगर आप यहाँ पे नोएडा गुड़गांव वाले कैंपस में पढ़ने जाते हैं, आपके मोर देन मतलब आपको बहुत अच्छी स्कॉलरशिप मिल रही है, बहुत कम पैसे में आपकी सी एस सी यहाँ से हो रही है, तो आपके लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन रह सकता है। लेकिन अगर आपको बहुत अच्छी स्कॉलरशिप नहीं मिल रही, चौबीस से पच्चीस लाख लगाना यहाँ पे वर्थ नहीं रहेगा, क्योंकि रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट बहुत कम हो जाएगी। लेकिन अगर आपको फिफ्टी परसेंट स्कॉलरशिप मिल रही है या आप बिल्कुल फ्री में पढ़ रहे हैं यहाँ पे स्कॉलरशिप के बेसिस में, तो आपके Amity University आपके लिए बहुत ही एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है सी एस सी करने के लिए। तो सारा कुछ मैंने आपको बता दिया। फिर भी कोई डाउट है अगर आपको सी एस सी के बारे में Amity University से नीचे कमेंट्स वगैरह में पूछ सकते हो। आई होप आपको वीडियो से हेल्प मिली हो। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं ऐसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।